हरे Krishna. आप सभी वरिष्ठ जो है भागवत पढ़ने वाले भागवत महाविद्यालय के छात्र है और संकर्षण प्रभु भी है, हमारा मायापुर के बड़े ही पदाधिकारी थे और सबको हम हार्दिक स्वागत करते हैं गिरिराज जी गोवर्धन में। एक्चुअली वो उस घर उधर भी चला गया था, उधर जाके आया, तो इसलिए और भी पाँच मिनट लेट हो गए। तो
उन्होंने बताया क्या? उन्होंने बताया।
हाँ, तो आज कार्तिक महीना में, दामोदर महीना में परम पवित्र दिन है, आज पंचमी। तो इसमें हमारा नरोत्तम Das ठाकुर जो आप लोग जानते हैं, इनके भजन गौर किशोर बाबू जी से कोई पूछे कि प्रेम कैसे मिलेगा, बोला दो आना में प्रेम मिलेगा। बोले एक प्रेम भक्ति का चंद्रिका खरीदो और एक प्रार्थना खरीदो और नित्य इसको अच्छा से पाठ करो तो इसमें प्रेम मिल जाएगा। विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर भी बताए हैं कि जो वेद वेदांत की सार है ये पूरा नरोत्तम दास ठाकुर ये एकदम ये करके संक्षेप के हमें समझाए हैं। तो इनकी अस्थिरभाव तिथि है, वो भी विलक्षण है। इनके आगमन के बारे में एक बार अद्वैत आचार्य आप लोग जानते हैं कि एक बार मायावाद के प्रचार कर रहे थे तो महापुरुष उसको थप्पड़ लगाया था और फिर दोबारा मायावादी के प्रचार कर रहे थे। महापुरुष जब जगन्नाथपुरी में थे, मायावाद के प्रचार कर रहे थे, लोग जाके बताया कि जो जगत के आचार्य है ये भी उल्टा कार्य कर रहे हैं, ये स्वयं मायावाद के द्वारा प्रचार कर रहे हैं। महाप्रभु इनके उद्देश्य समझ गया। आचार्य चाहते थे यदि Nityananda और गौरांग चला जाएगा तो प्रेम इनके साथ में चला जाएगा, प्रेम रहने वाले नहीं। तो आचार्य की इच्छा थी कि और कुछ दिन प्रेम रहे, इसलिए श्रीनिवास आचार्य और नरोत्तम दास ठाकुर ये लोग प्रेम अवतार है। श्रीनिवास आचार्य महाप्रभु की और Nityananda प्रभु की प्रेम अवतार नरोत्तम दास ठाकुर है। तो इसलिए ये प्रेम और कुछ दिन रखने के लिए दोनों प्रेम अवतार की जन्म हुआ। जब महाप्रभु जी संन्यास लेने के पाँच साल बाद बंगाल होकर Vrindavan आ रहे, आ रहे थे, इसी समय सनातन जी मना किए कि जार संग लोग है लक्ष कोटि, Vrindavan जाइबारे नहे परी पाटी। बोले जिसके साथ लाखों करोड़ लोग है, Vrindavan जाने के तरीका ये नहीं है। फिर भी महाप्रभु गए रामकली से कन्हैया नाटशाला तक। कन्हैया नाटशाला तक गए, कितना दूर होगा प्रभु जी कन्हैया नाटशाला रामकली से?
गंगा उस पर है,
हाँ अच्छा,
दस साठ सत्तर किलोमीटर होगा।
तो फिर भी उतना तक दूर तक चले गए। जाके महाप्रभु एकदम भाव में, कान्हाई नाटशाला महाप्रभु के लिए बहुत प्रेरणादायक है। पहले वह पूरा Krishna को दर्शन हुए थे पहले बार जब गए आए थे, तो महाप्रभु भाव विभोर होके मूर्छित होके गिर पड़े और चेतना बिल्कुल नहीं आ रहे थे। तो Nityananda प्रभु समझ गया कि कैसे, तो जगन्नाथ जगन्नाथ बोल के महाप्रभु के कान में बताए। तो महाप्रभु उठे और उन्होंने नरोत्तम नरोत्तम चिल्लाए थे। तो लोगों का मन में हुआ नरोत्तम तो कोई है नहीं यहाँ, नरोत्तम क्यों महाप्रभु नरोत्तम नरोत्तम क्यों चिल्ला रहे हैं जोर जोर से नरोत्तम नरोत्तम इसे। तब महाप्रभु उठे और बोले कि Vrindavan नहीं जाऊंगा, जगन्नाथपुरी चला जाऊंगा। तो इसलिए Nityananda प्रभु जगन्नाथ जगन्नाथ बोले थे, बोला Vrindavan नहीं जाना है, जगन्नाथपुरी जाना है। तो फिर राम के लिए आकर गड़ेर हाट मतलब पद्मा नदी की ओर चले गए, नीचे की ओर गए पूर्व दिशा में। इधर आना था तो दक्षिण दिशा में जाना था, पूर्व दिशा में चला गया। जाकर जब नरोत्तम Das खेतरी के आसपास पहुंचे, पद्मा नदी के तट पे, महाप्रभु बोलते हैं, Nityananda से बोलते हैं कि बहुत अच्छा लग रहा है मुझे ये स्थान और मुझे यह रहने का इच्छा होती है। देखो चारों ओर की जो प्राकृतिक शोभा है इतनी सुंदर है, इतनी मनोरम है। तो मतलब भक्तों जन्म लेने से पहले, प्रकट होने से पहले भी स्थान पवित्र है। महाप्रभु को बहुत मन लग रहा था इधर। तब वो उधर जाके भी नरोत्तम नरोत्तम महाप्रभु बोले। तभी भक्त लोग पूछे, प्रभु नरोत्तम तो कोई है नहीं। बोला मैं प्रेम जन्म करना चाहता हूँ। तो बोला प्रेम मेरे पास है, ये प्रेम मैं रखना चाहता हूँ। Nityananda प्रभु पूछे प्रेम आप किसको देंगे? प्रेम लेने के लिए पात्र होना चाहिए, पात्र तो कोई है नहीं।
न मैं बाद में पात्र प्रेम प्रेम के पात्र जन्माना चाहता हूँ, अभी प्रेम को पद्मा नदी में रखूंगा। महाप्रभु बोल रहे हैं कि देखो Nityananda श्रीपाद, तुम जब जगन्नाथपुरी मेरे मेरे साथ में जब संन्यास लेने के बाद आप गए थे, आपके आंखों से जो अश्रु गिरा था, जल गिरा था, ये जल नहीं है, ये प्रेम है। वो मैं प्रेम को इकट्ठा करके रखा हूँ, उसको मैं ये रखना चाहता हूँ पद्मा में। तो ऐसे बोले तो बोला बाद में जो पात्र जन्म होगा तो उनको प्रेम दिया जाएगा। तो ऐसे पद्मा नदी में प्रेम दे दिया। प्रेम देने से प्रेम को वो सहन नहीं कर पाई। इतनी बार आ गए, इतनी बार आ गया, आसपास की जो दोनों साइड में जो गांव है वो पूरा डुबो दिया। Nityananda प्रभु बोले कि प्रभु ये तो उत्पात हो रहा है। तो पद्मा जी को बुलाए, क्योंकि सभी नदी की स्वरूप है। उनको महाप्रभु बुलाए, बुलाने के बाद बोले आपको शांत होकर रहो, कुछ दिन बाद मैं रहते हुए उनकी जन्म होगा, उनको प्रेम प्रेम दे देना। तो पद्मा जी बताई कि कैसे मुझे पता चलेगा? तो बोले जो आप में प्रवेश करने के बाद आप में विकार आ जाए, रोमांच कंप हो जाए, तो इसी के समझ जाना कि यही नरोत्तम है। इसी प्रकार महाप्रभु उधर प्रेम रखे। अभी भी है, एक तमाल वृक्ष है, पद्मा नदी तो दूर चले गए, पहले इधर ही थे उसके किनारे में, प्रेम तली उसकी नाम है। नहीं नहीं नहीं, नज़दीक है, दिखाई देता है टावर भारत की, उधर से भारत भारत के टावर वगैरह दिखाई देते हैं, लेकिन भारत में नहीं है। ये है और बेनापुल है, तीन किलोमीटर, यदि तीन किलोमीटर दूर उसके बॉर्डर होता तो India में आ जाता। राम ये जो हरिदास ठाकुर के जो भजन कुटीर हीरा जो आई थी वेश्या, उस स्थान केवल India बॉर्डर से तीन किलोमीटर दूर है बेनापुल। इसी प्रकार उन भारत के टा, टावर खेतरी से दिखाई देते हैं, वो प्रेमतली से दिखाई देता है सब कुछ। <clears throat> तो प्रेमतली अभी भी है। तो वह महाप्रभु बैठे थे, वह प्रेम दिए, तो महाप्रभु आ गए जगन्नाथपुरी में। इसके बाद उनके पिताजी नाम Krishna Krishna कृष्णानंद मजुमदार, कोई दत्त भी बोलते हैं, और उनके माताजी का नाम है नारायणी। तो इन्होंने पुत्र प्राप्ति के लिए आराधना की। आराधना करने से भगवान अभी भी उनके जो से विग्रह है, कोई विग्रह उधर नहीं है, लेकिन उनके कुल देवता जो नारायण है वो अभी भी है उस स्थान में, खेतड़ी में।
और सब डिवाइड हो गया, अलग अलग जगह चले गए। जैसे इधर ब्रजमोहन, Radha ब्रजमोहन जो है, हाँ? हाँ, ज्ञान में है, तो उनके वो विग्रह नारायण की आराधना किए। तो कुछ दिन बाद नारायण की गर्भ संचार हुई। तो इसके बाद नरोत्तम ठाकुर की माघ महीना के पंचमी तिथि में उनके जन्म हुआ। और जन्म होते ही उनके विलक्षण उनके भाव है। पहले बंगला में अन्नप्राशन बोलते हैं, इधर क्या बोलते हैं हिंदी में, जो पहले अन्न खिला, अन्नप्राशन के दिन बहुत विशाल फेस्टिवल मनाए, सभी लोग आए। जो उनके वो तो जमींदार थे, बहुत पैसा थे, जमींदार थे, उनके ऊपर जो राजा था वो भी बहुत सुंदर भेंट बहुत भेजे। लेकिन सभी इतनी बड़ी फेस्टिवल, सभी इतना आनंद उत्सव हुआ, लेकिन सब बेकार हो गया। जब भी उनके खीर हो या खीर हो, उनको खिलाने चाहिए, अन्न है खीर है, खीर खिलाने गए तो खाए नहीं। जितने बार देने चाहते मुंह मुंह घुरा ले, घुमा लेते हैं, खाना ही नहीं चाहते। तो कोई एक व्यक्ति जब सभी लोग परेशान हो गया, कितनी बार कितना प्रयास करे वो खा ही नहीं रहे। अरे बच्चे तो कुछ भी उठा के खाना शुरू कर देते हैं, ये इतना सुंदर अच्छे बना के खीर, इतनी बड़ी फेस्टिवल, पानी पानी हो गया पूरा। तभी कोई व्यक्ति है कि बोले कि महाप्रसाद दो, तो तभी महाप्रसाद ला के दिए। जब महाप्रसाद दिए तब तुरंत खा गए। महाप्रसाद खीर लाए, भोग लगा के तुरंत बना के भोग लगाए, खीर खीर दिए तुरंत खाए। तभी से उनके पिताजी बता दिए कि इनको महाप्रसाद के अलावा कुछ कभी नहीं कोई देना नहीं। तो इसी प्रकार जो बड़े हुए तो उसके बाद थोड़ा थोड़ा इसको जो पढ़ाई उनकी शिक्षा वगैरह प्राप्त हुआ। बारह साल जब उनके आयु हो गया तभी माता पिता भी पहले बचपन में, छोटे बचपन में शादी हो जाता था, तो किशोर अवस्था में माता पिता सोचे कि इनके शादी देना है। तभी Nityananda प्रभु उनको सपने में बताया कि देखो अभी तो ब्रह्मचारी हो, आप अभी महाप्रभु के लिए आप निकल पड़ो और पद्मा महाप्रभु जी पद्मा नदी में आपके लिए प्रेम रखा है, आप जाके उधर स्नान करने से ही आपका प्रेम मिलेगा। तो Nityananda सपनों में आके बोले, और बोला अभी ब्रह्मचारी हो, आप स्वतंत्र हो और शादी वगैरह करोगे तो फंस जाओगे। तो ऐसे Nityananda प्रभु उनको बताए। तब उन्होंने उठे एक दिन अकेला, माता इतना आदर करते, माता की तो प्राण है, नारायणी की प्राण है नरोत्तम। एक दिन अकेला ब्रह्म मुहूर्त में ही अकेला आए, जो उनको Nityananda प्रभु बताए थे जहाँ पे प्रेम है, नरोत्तम Das ठाकुर जब जल में प्रवेश किए पद्मा नदी के, अकेला ब्रह्म मुहूर्त में जाके, तभी गढ़मा जो पद्मा नदी है उनकी विकार आ गए शरीर में, तो समझ गई कि ये नरोत्तम है। तभी पद्मा नदी अपने स्वरूप में आई और बोला महाप्रभु जी आपके लिए प्रेम रखा है, प्रेम ले लो। बोला क्या करना है? बोला पी जाओ। तो उनका हाथ अंजलि ऐसे फैलाया और प्रेम दिए, पी, पी गए। तो उनकी रंग जो है वो श्यामला थे, लेकिन वो पीने से तुरंत गोरा हो गया, उनका कलर पूरा बदल गया और बदले प्रेम डायरेक्ट। अब तो इतना दिन जब करते नहीं मिल रहा है, लेकिन डायरेक्ट लिक्विड दे दिया। हम लिक्विड मिलते तो बहुत अच्छा होता था, हम लोग भी प्रयास करके इतना दिन हो ही नहीं रहा है, तो लिक्विड उनको मिल गया प्रेम। तो पी गए तो तुरंत अष्टसत्य बेकार रोना, रोमांचित कंपित, अष्टसत कभी हंसते कभी रोते हैं चिल्लाते हैं, और Krishna गौरांग बोल के हरे Krishna महामंत्र बोल चिल्ला बहुत ये करते हैं, कभी लटपट होते रहते। तो माता जी जब देखे कि नरोत्तम नहीं है तो उनके तो वस्त्र गिर गए। हमेशा नज़र में रखते थे। आप तो आप लोग जानते हैं बच्चे को माँ कैसे अपने नज़र में रखती है। तो नहीं मिले तो वो तो मूर्छित होकर गिर पड़ी। सभी लोग आ गए, आकर देखे तो ढूंढते ढूंढते उन्होंने देखे बहुत दूर है उनसे, घर से छः सात किलोमीटर दूर है। तो आके बोले कि वो ऐसे एक लड़के उधर पड़ा हुआ है, ऐसे रो रहा है, कभी हंसता है बहुत ठा ठा करके हंसते हैं, कभी रोते हैं, कभी नाचते हैं, कभी लोटपोट होते रहते हैं। तो, तो आ गए सभी, उनकी माँ भी आई, सभी लोग बहुत सारे हजार हजार की संख्या में लोग आ गए। तो आके उनके माँ मिले, मिलने के बाद देखिए तो मेरा नरोत्तम है नहीं, कलर तुरंत चेंज हो गया, कलर पूरा चेंज हो गया, वो माँ पहचान नहीं पा रही है। और इतने लोग, माँ भी रो रही है, लेकिन ये नरोत्तम के भाव तो अलग ही है। तभी नरोत्तम Das ठाकुर बताए कि माँ मैं ही नरोत्तम हूँ। तो नरोत्तम को उठा के वहाँ से लेके आए। तो बोले माँ परेशानी, तू अकेला क्यों, क्यों आ गया, क्यों आया? तो इसके बाद बोला मुझे भूख लगा है, मुझे खिलाओ। इसके बाद सब सभी बात बताए। तो ऐसे पागल जैसे करने लगे। कभी भागते हैं Vrindavan जाने के लिए, महापुरुष से मिलने के लिए भागने लगे, इधर उधर भागते रहते हैं। तभी सभी लोग आके बोले ये भूत पकड़ लिया, भूत। तो जो भूत छुड़ाने वाले तंत्री होते हैं उनको बुलाए। बुलाने के बोले तो ये साधारण कोई भूत नहीं, कोई देवता प्रवेश हो गया, देवता प्रवेश हो गया, इससे शिवा घृत तो चाहिए, मतलब एक शियार को मारना है, उसी से कुछ दवाई बनाना है, तो उसी से इनकी बीमार ठीक हो जाए, शरीर में लगाना है उनके शरीर में। तब नरोत्तम Das ठाकुर बताए, माँ मुझे ठीक करने के लिए कोई दूसरे पशु को मारोगे तो ये बीमार ठीक नहीं होगा और ज्यादा होगा। तो क्या होगा, एक दिन नरोत्तम दास ठाकुर माँ को बताया कि ऐसे मुझे प्रेम दिए था, एक गौर वर्ण की शिशु मेरे अंदर प्रवेश कर गया, गौर वर्ण के शिशु मेरे अंदर प्रवेश कर गया, तब से मेरे। तो इसी प्रकार कुछ दिन में थोड़ा शांत होकर रहे, भागने चाहते थे हमेशा। बोला तू चला जाएगा, मैं जहर पी के तुरंत मर जाऊंगी, मैं रह नहीं सकती हूँ। तो ऐसे करके एक बार एक जो उनके मुस्लिम एक राजा उनको बुलाए, नरोत्तम दास ठाकुर के बारे में सुने, तो राजा उनको देखने चाहते थे, बुलाए तो, लेकिन उनकी माँ बिल्कुल जाने नहीं देती, देने चाहती है। तो फिर भी नरोत्तम फुसला फुसला के माँ को राजी कर दिए और बोले, माँ माता जी बताए तुम दोबारा वैसे लौट के आओगे, तुम्हारा शादी तय हो गया, तुमको शादी दिला दे। तभी नरोत्तम ठाकुर उधर से बहुत सारे लोग उनके साथ में भी आए, तो रात को वहाँ से भागे, रात को वहाँ से भाग गए, रात को भागे, अकेला भागने लगे। तो उनके पिताजी माताजी को जब खबर मिले तो माँ तो जब सुने, घर से आंगन में जाके तुरंत मूर्छित होकर गिर गई। सभी उनका पिताजी बोला इतना पुरस्कार दो जो भी नरोत्तम को वापस लाएगा। लेकिन बहुत सारे घोड़ा में चढ़ के बहुत लोग उनको ढूंढे, नरोत्तम से मिला भी था, लेकिन कोई उनको वापस नहीं कर पाया। लेकिन राजकुमार है, बहुत बड़ा जमींदार के बेटा है, तो चलना आदत नहीं है, इतनी अच्छे से लालन पालन किए हैं उनको, तो चल नहीं पा रहे थे। चलते थे, रोते रोते चलते थे, चलते चलते कुछ फफला हो गया, घाव हो गया, उसे फट गया, खून निकलने लगे, शरीर पूरा दर्द हो गया, खाने का कोई प्रयास नहीं, कभी कुछ चिबा लेते हैं, कभी कुछ मांग के दूध पी लेते हैं, ऐसे ही चलते हैं रोते रोते।
तो पहले तो ऐसे फ्लाइट फ्लाइट ट्रेन बस कुछ भी नहीं था, पैदल, सभी पैदल आए। जो भी Goswami लोग आए सभी, चक्रवर्ती बाद भी तब तक भी सभी पैदल ही आए। तो यह कि Bhaktivinoda ठाकुर भी Bhaktisiddhanta सरस्वती जो छोटे दस महीने थे पुरी से बंगाल में पालकिन में चढ़ के आए, पैदल ढो ढो के ला लेके आए उनको पालकी पालकी में। तो इसी प्रकार वो चलने लगे, लेकिन इतनी ज़्यादा हो गया। गिरस कभी कभी नया नया गिरस परिक्रमा करने से होता है ना, ऐसे ही बहुत ज़्यादा हो गया, चल ही नहीं पा रहा था। तो बहुत ज़्यादा दुखी हो गया, शायद मैं vrindavan नहीं जा पाऊंगा। थका मंद सो गए, सो गए। तो Chaitanya महाप्रभु स्वयं आए, एक लोटा दूध लेके आए। दूध लेके महाप्रभु आकर बोले, नरोत्तम उठो, ये दूध पी लो। लेकिन इतना थका हुआ था, उठा नहीं। महाप्रभु बुलाए फिर भी उठा नहीं। फिर रूप सनातन आए, रात भर वो सो रहे थे वृक्ष के नीचे, रूप सनातन आ गए। रूप सनातन आके दोनों दोनों दिव्य तिलक है उनके इसमें, और उसमें वर्णन है कि उनके जनों वगैरह भी है, रूप सनातन के दिव्य रूप में उनके दर्शन हुए। तो उनको उठाए, बोले कि उठो उठो, देखो महाप्रभु जी तुम्हारे लिए दूध लाए हैं, तुम फिर भी सोए हो, महाप्रभु आए, तुम उठा रहा था, तुम उठा नहीं। फिर वो भी स्वप्न जैसे ही थे, वो दोनों अदर्शन हो गया। फिर उठे नरोत्तम, दोनों रूप Goswami बोले, अरे रूप Goswami सनातन Goswami आए थे, जिनके लिए मैं पागल हूँ, लालायित हूँ मिलने के लिए। तो दुखी हुआ, रोते रहे। <clears throat> वो दूध फिर दूध पी लिया। दूध पी लेने से ऐसे दवाई था, तुरंत जो दर्द, शरीर की दर्द है, फफला पड़ के जो घा हो गया था, तुरंत ठीक हो गया। वो रूप सनातन बताए बताए भी थे कि इस दूध पी लोगे तो तुम्हारा शरीर ठीक हो जाएगा। तो इसी प्रकार उन्होंने शरीर ठीक हो गया, फिर चलने लगे। तो इसी प्रकार चलते चलते और बंगाल के और दूसरा कोई लोग मिले, वो लोग बोलते हैं चलो, वो रोते रहते हैं, कभी बैठ जाते हैं, उनके तो शरीर की भाव तो अलग ही है। ऐसे चलते चलते काशी में आए। काशी में आकर चंद्रशेखर तपन मिश्र नहीं थे, कोई दू, दूसरा के वृद्ध वैष्णव थे। इन्होंने बताए कि यहाँ पे महाप्रभु रहते थे, इधर महाप्रभु ने दो महीना तक सनातन के शिक्षा दिए। तो काशी में दर्शन करे, दो चार दिन रहे, फिर ऐसे ऐसे चलते चलते महाप्रभु नरोत्तम जी सभी लोग आके पहले पैदल आते थे, विश्राम घाट में स्नान करते थे। विश्राम घाट जमुना जी पार होकर विश्राम घाट में स्नान किया। स्नान करके ही पे सुना, पहले ही सुने थे महापुरुष चले गए, ये अभी सुना कि रूप सनातन भी अप्रकाट हो गए, नित्य लीला में प्रवेश हो गए। कि खबर इतना ताज़ा मिलता नहीं था, मोबाइल नहीं। तो रूप सनातन अदर्शन हो गए तो और दुखी है, बोला किस लिए मैं आया, मैं यहाँ पे रहकर मरूंगा। फिर रूप सनातन जीव Goswami के सपनों में दिखाया, बोला देखो नरोत्तम आए हैं, वो विश्राम घाट में है, उसके बहुत बहुत आदर यत्न करके लेके आना और लोकनाथ के उधर लोकनाथ Goswami को समर्पित करना। तो जीव Goswami ने लोगों को भेज दिया, बोला जाओ। तो पहचानेंगे कैसे? तो देखा विश्राम घाट में रोते हुए मिट्टी में गिरा हुआ है, इतनी दुखी है। तो इसलिए तो बोलते हैं ना, पाषाणे कुटिव माथा अनाले पोषिब, गुणेर गौरांग गुणेर निधि कोथा गेले पाबो, कहा मोर स्वरूप रूप कहा सनातन। इसी प्रकार ये उनका ये खेद रहा मन में। तब जीव Goswami भेजे, जीव Goswami उन लोग आके बोले हैं, जीव Goswami मुझे भेजा है। तो उन्हें ले गए, Radha Govind देव की दर्शन हुआ, Radha Govind ललिता विशाखा का दर्शन किए जीव Goswami ने अपने पास ले गए, फिर लोकनाथ Goswami से मिलाए। तो यह गुरु और शिष्य की परीक्षा है। तब इनकी प्रतिज्ञा <laughs> थे कोई शिष्य स्वीकार नहीं करूंगा, मैं कोई दीक्षा गुरु किसी को दीक्षा नहीं दूंगा। लोकनाथ Goswami बहुत विनम्र है, तो मतलब मैं किसी को दीक्षा नहीं दूंगा। और उनके आज्ञा हुआ कि दीक्षा लोकनाथ Goswami से लेना है, बड़ा चैलेंज है। तो इतने बड़ा चैलेंज है इनके लिए। तो जीव Goswami के पास तो रहकर नरोत्तम भी आए, श्रीनिवासाचार्य और न-, श्यामानंद Prabhu, तीन बड़े स्टूडेंट थे, तीनों बहुत मित्र थे, अलग अलग सेवा। तो <clears throat> Loknath Goswami का सेवा करते थे, दूर से उनके कुटिया का परिक्रमा करते थे, लेकिन कोई भी सेवा स्वीकार नहीं करते थे उन्होंने।
सेवा किसी को स्वीकार करना है तो उसके अधीन हो जाना है। तो इसलिए किसी की सेवा स्वीकार नहीं करते थे। कोई भी सेवा, पानी लाना है, फूल फूल तोड़ना है, कोई भी सेवा करते मना करते हैं। तो नरोत्तम Das ठाकुर की एक प्लस पॉइंट यही है कि ये सोचते थे, ये हमेशा यही सोचते थे कि मैं ये सेवा करने का योग्य नहीं हूं, और डाउन और डाउन और डाउन ऐसे जाते थे। पहले फूल लाना, जल जल आदि लाना, ऐसे सेवा कर रहे थे। बोले जो मना करते फिर और दूसरा, फिर झाड़ू लगाना, वो भी मना करते, कोई भी सेवा लेने नहीं चाहते हैं। तभी उन्होंने सोचे कि मैं कोई गुरुजी की कोई भी सेवा करने का लायक नहीं हूं, तो ठीक है ये सेवा तो कर सकता हूं। तो प्रेम विलास में वर्णन है कि तीन बजे जगते थे, एक प्रहर जब रात रहते थे तो वो जग जाते थे। तो बाहर बाहर एक निर्दिष्ट स्थान में शौच आदि के लिए जाते थे, लेकिन नरोत्तम Das ठाकुर उससे भी पहले जाके छुप के रहते थे और गुरुजी चले जाने के बाद वो शौच जो है वो सब उठा के फेंक देते थे, दूसरा फेंक कर गोबर लाकर उसी झाड़ू से गोबर से पुताई करके बहुत सुंदर के साफ सुथरा करके रखते थे और झाड़ू को अपनी छाती में लगाते थे। बोला मैं तो गुरुजी की कोई सेवा करने का लायक नहीं हूँ, तो मैं यही सेवा करने का लायक हूँ। यही इनके, हमें कुछ सेवा करने के लिए माना करेगा तो हमारा अहंकार हो जाएगा, नहीं मैं इसे करने योग्य नहीं हूँ। लेकिन इनमें क्या है कि मैं ये करने का लायक नहीं, और नीचे और नीचे और नीचे। इसी प्रकार उन्होंने यही डिसाइड किया कि मैं उनके मलमूत्रों को उठा के फेंक दूंगा। और मिट्टी से हाथ धोते थे, मिट्टी कंकर आदि से पूरा अच्छा करके मिट्टी जहाँ हाथ धोते तो वहाँ रख देते थे। ये तो ऐसे लोकनाथ Goswami कुछ दिन बाद पता लगा, पता लगने के बाद बहुत वो अपने शर्मिंदा हो गया कि कौन ऐसे कार्य कर रहा है, यदि कोई ब्रजवासी करेगा तो मेरा सर्वनाश हो जाएगा, कैसे कौन कर रहे हैं, किसी को पूछ भी नहीं पा रहा है, शर्म की बात है ना। तो एक दिन मतलब नहीं किसी के पकड़ना पड़ा, एक साल लगभग ऐसे किए। तो एक दिन, हर दिन ऐसे रहते थे, झाड़ी में छुप के रहते थे। तो फिर एक दिन लोकनाथ Goswami बोला मैं आज छुपूंगा, तुम हर दिन छुप के रहते हो, मैं आज छुप जाऊंगा। तो ऐसे करके शौच आदि करके थोड़ा दूर जाके वो छुप के रहे, जो कौन है मुझे पकड़ना पड़ेगा। वो ट्राई किया होगा, बाद में भी जाके देखा होगा, लेकिन देखते कि नहीं पकड़ नहीं पा रहे थे। तो तुरंत तो शौच आदि करके उन्होंने दूर जाके खड़े हो गए। उनका नरोत्तम Das ठाकुर की क्या पता है कि ये गुरुजी आज छुपे हैं। तो जब ही झाड़ी से निकला, निकलने होता है बांग्ला में बोला, केरे वाटे केरे वाटे, आप कौन हो, आप कौन हो? तभी उन्होंने बोले, गुरुजी मैं नरोत्तम हूँ। नरोत्तम तू राजकुमार है, तू ऐसे कार्य कर रहा है। तुरंत स्टोन उनके हृदय में जो एकदम कठिन डिजायर था कि मैं दीक्षा नहीं दूंगा, तुरंत मेल्ट हो गया, इमीडिएटली मेल्ट हो गया। तुरंत उनकी शरीर रोमांचित हो गया, आंखों से अश्रु आ गया। तू नरोत्तम, तू राजकुमार होकर तू ऐसी सेवा करता है। तो, तो भी तुरंत सेवा स्वीकार कर दिया। बोले इधर आ, हाथ धो रहे, बोले पानी डालना। <laughs> तुरंत सेवा स्वीकार कर लिया और हाथ धोने के लिए जो पानी रखे थे पानी दिए, उनका हाथ पैर धोए। फिर इनके बारे में पहले ही सुने थे, बोला इनको क्या दीक्षा देना है, ये तो पूरा महाप्रभु के डायरेक्ट कृपा पात्र है। दीक्षा लेने से पहले महाप्रभु की कृपा उनकी हो गई, प्रेम मिल गए। फिर भी जो नियम है इसके लिए उन्हें दीक्षा ली, उन्होंने 400 लगभग नियम सिखाया, बहुत एक साल तक नियम सिखाया, बहुत। उसमें से एक है अल्प थोड़ा सा फल है तो सुफल है, बहुफल निष्फल। जैसे रूप Goswami भक्ति रसम सिंधु में भी बताया, बहु शिष्य ना करिबे, तो ऐसे उपदेश दिया। उन्होंने बताया कि थोड़ा सा फल हो तो सुफल है, आप नजर उसको लगा सकते हैं, बहुफल बेफल है, मतलब बहुत शिष्य भी नहीं करना है। कैसे उसमें ये बताया गया है कि यदि गुरु दीक्षा देने के बाद अपराध करते डिसाइपल तो गुरु को भी कुछ भाग उनको भोगना पड़ता है। तो इसके लिए उन्होंने पूरा शिक्षा दिया, एक साल तक उनको शिक्षा दी, पूरा नियमों को सिखाया। हमारा हरिभक्ति विलास भी देखेंगे, बहुत सारे नियम हैं। आप लोग मंगल आरती क्या आओगे, <laughs> उठकर शौच आदि करके स्नान करके मंत्र दातुन तोड़ने के लिए भी मंत्र चाहिए। कैसे जमीन में बैठना है, ऐसे डायरेक्ट शौच नहीं करना, जमीन में तीर्ण बिछाना है। रात को कौन सा दिशा में बैठना है, दिन को कौन सा दिशा मुख करके बैठना है, क्योंकि सभी वैज्ञानिक है। कोई चंद्र सूर्य है, मान लीजिए आप इधर पीछे करके बैठेंगे तो चंद्र उधर होगा ठंडी में, चंद्र चंद्र सूर्य को, तो इसमें अपराध है। देखने बैठना है, जो अभी लघु शंका भी करना है तो हमें देखना है कि सूर्य और चंद्र है कि नहीं उधर, वो दिशा में नहीं करना है।
तो ये सभी नियम है, सभी सब वैज्ञानिक है, हमारा सिस्टम कोई ऐसे नहीं है। तो शौच कैसे करना है तो सभी को सिखाए, हाथ कितना बार धोना है, एक हाथ कितना बार धोना है, मलद्वार में कितनी मिट्टी लगाना है, एक हाथ कितना लगा, दो हाथ में कितना लगाना है, चरण में कितना बार मिट्टी लगाना है, सभी को सिखाया अच्छा से, बिल्कुल एक एक करके नियम को सिखाए। तो देखिए वनस्पति है, इनसे हम कुछ लेंगे तो उनसे कुछ प्रार्थना करना चाहिए, मंत्र बोलना चाहिए उनके लिए। हमारा सभी सिस्टम, धरती माता इतना सहन करते उसे प्रणाम करना चाहिए, तभी सभी को सिखाए उनको। हरिभक्ति विलास में भी है, बहुत सारे नियम है। तो <clears throat> सिखाए, इसके बाद दीक्षा दिए उनको, दीक्षा दिए। नाम तो नरोत्तम पहले से ही है, और ये थोड़ा हाई टॉपिक है, उनको स्वरूप दे दिए, सेवा बताए, नित्य स्वरूप की सेवा भी बता दिए। तो नित्य स्वरूप में वो चंपक मंजरी है। एक्चुअली उन्होंने दूसरा कुछ दिए थे। तो दो दिन बाद लोकनाथ Goswami ने बताया कि राधारानी मुझे स्वयं बताई है कि नरोत्तम के क्या स्वरूप है। बोला आज से आपका नाम चंपक मंजरी है, राधारानी स्वयं बताई है। तो चंपक मंजरी है, कुंज में उनकी सेवा। इसी टाइम में ग्यारह बजे दस बजे एक कुंज में आपको दूध गर्म करना है भगवान के लिए। ये सेवा, ये भाव रूप में, मानसिक रूप में सेवा उनकी है। मानसिक सेवा कितना प्रभावित है। तो गुरु जी जैसे लोकनाथ Goswami उनको बताए, इसके अनुसार उन्होंने सेवा शुरू किया। एक दिन ऐसे जप कर रहे थे और मानसिक सेवा ध्यान लग गए उनको। मानसिक सेवा में कुंज में प्रवेश किए, जो उनकी सेवा था वो दूध गर्म कर रहे थे। दूध गर्म करते करते दूध में उफान आ गया। तो दूध को उतारने के लिए कोई कपड़े उनके पास नहीं थे, मानसिक सेवा कर रहे हैं। तो हाथ से तुरंत दूध उतारे, तुरंत उनकी हाथ, ये मानसिक सेवा नित्य स्वरूप में सेवा कर रहे थे, लेकिन ये जड़ शरीर के जो हाथ है ये जल गया। इतना सटिल हमारा इसके चिंतन के साथ है। तो उनका हाथ जल गए। इधर गुरुजी की भी सेवा भी करते हैं तो बड़ा दुखी भी हो गया, मेरा हाथ जल गया तो सेवा कैसे करूं। तो हाथ कपड़े लपटे के लोकनाथ Goswami के पास आए। तो लोकनाथ Goswami पूछे क्या हो गया? बोला ऐसे ऐसे हो गया, अपराध हो गया, आपकी सेवा मैं कैसे करूं, मेरा हाथ जल गया। तो भी सभी विवरण बताए उनको। तो बोले तुम धन्य हो। जैसे रघुनाथ Das Goswami की भी मानसिक सेवा के बारे में हम खाए हैं, तो इसके लिए उनकी पेट इंडाइजेशन हो गया था, छूट रहे खीर खाए थे मानसिक रूप में। मानसिक में सेवा किए, सेवा करके फिर भोग लगाए, भोग लगाने के बाद प्रसाद पाए। तो ये मानसिक सेवा इस इतनी इतनी ये से किए थे तो उनकी हाथ ही जल गया। तो उन्होंने बहुत उनका आलिंगन दिए, बहुत धन्यवाद दिए कि देखो तुम कितने, तुम्हारा निष्ठा के साथ कितने माइंड ये करके ध्यान लगा के तुमने अपने नित्य स्वरूप में तुमने सेवा किया है। तो ये हम लोग इतना उच्च स्थिति में नहीं है कोई भी, लेकिन ये सब नित्य परिकर है, इनके स्वरूप है। Bhaktisiddhanta सरस्वती देखते हैं कि आजकल लोग इमिटेशन करते हैं ये स्वरूप की, इसलिए Bhaktisiddhanta सरस्वती इस परंपरा में बंद कर दिए। साध्य साधन जे किछु सकल हरिनाम संकीर्तने मिलिबे सकल, महाप्रभु तपन मिश्र को उपदेश दिया। साध्य और साधन जो भी कुछ है ये हरिनाम ध्यान से करने से सभी आपको मिल जाएगा। महाप्रभु का उपदेश है तपन मिश्र के, साध्य साधन जे किछु सकल हरिनाम संकीर्तने मिलिबे सकल। इसी प्रकार हम इतनी उच्च स्थिति में नहीं हैं, लेकिन फिर तीनों का संकल्प था कि हम लोग Vrindavan, आजीवन Vrindavan में रहेंगे, रहकर हम सेवा करेंगे। लेकिन जीव Goswami की आज्ञा हो गया, तीनों अलग गुरु के शिष्य है, लेकिन शिक्षा, शिक्षा गुरु जीव Goswami है, उनके निर्देशन में चलते थे। तो उन्होंने विचार किया, Goswami ग्रंथों तो Sanskrit में थे, लेकिन लिपि जो है ये बंगाल की, बंगला की जो लिपि है इसमें थे, अक्षर यही थे, हिंदी लिपि में नहीं थे, देवनागरी में नहीं थे। तो इसलिए और इसको भी प्रचार होना चाहिए बंगाल में। और जिस प्रयोजन से महाप्रभु एक्चुअली अद्वैत आचार्यों के आवेश श्यामानंद प्रभु है, तो जिस प्रयोजन से महाप्रभु इन लोग को अवतार कराए, तो ये भी तो प्रयोजन सिद्ध करना है। तो इनका तो इच्छा था किधर रहना है। एक्चुअली महाप्रभु के समय से बंगाल के बड़े बड़े सिद्ध महात्मा इधर आए। बंगाल में सहजिया का प्रभाव क्यों पड़ा? जो भी इधर आते थे यद गत्वा निबद्धन्ते, कोई वापस नहीं जाते थे, प्रॉब्लम यहीं से हो गया। सहजिया बंगाल में प्रभाव पड़ गया। नहीं तो बड़े बड़े महात्मा विश्वनाथ चक्र चक्रवर्ती, उनके बाद में भी सभी बड़े बड़े सिद्ध महात्मा बंगाल से आए, यही रह गया, कोई नहीं गए लौट के। इसलिए सहजिया का प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ गया। असली तो ये तो जोर जबरदस्ती उन तीनों को भेजने के लिए बोले कि ये Goswami ग्रंथ है, इसके शिक्षा भी होना चाहिए, प्रचार भी होना चाहिए। तो इसके लिए तीनों को अपना संकल्प, भित्तेर इच्छा होइते प्रभुर आज्ञा बर, दासों की इच्छा से प्रभु की जो आज्ञा है वो बड़े होते हैं। अपनी इच्छा तुरंत त्याग करना चाहिए। तीनों की इच्छा है vrindavan रहना, लेकिन जीव Goswami की इच्छा है आप चले जाओ बंगाल में जाकर इसको प्रचार प्रचार प्रसार करो, अलग से ग्रंथ हो। तब तो हैंड राइटिंग की प्रेस थे। तो इसी प्रकार वो तीनों बैलगाड़ी में सामान लेके गए। चोरी हो गया था बीर हम्बीर और जो है जिला के नाम क्या है,
बन विष्णुपुर
मन विष्णुपुर में, और जिला के नाम क्या है,
जिला बांकुड़ा।
हम बाकू, बांकुरा जिला में बन विष्णुपुर के पास में जाके चोरी हो गया। लेकिन श्रीनिवास आचार्य रहे और नरोत्तम Das ठाकुर को श्यामानंद प्रभु को भेज दिए थे। तो इसी प्रकार श्यामानंद या नरोत्तम Das ठाकुर जाकर प्रचार प्रसार शुरू किए। ये क्रिटिकल बहुत ही था, ये कायस्थ परिवार के हैं, तब के समय में गुरु बनना बहुत मुश्किल था, पर भी इतना प्रभावी है, उनके प्रभाव से बहुत सारे शिष्य उनके बने। और रामचंद्र कविराज उनके साथ बहुत ज़्यादा मित्रता था उनके थे। है श्रीनिवास आचार्य के शिष्य है रामचंद्र कविराज, लेकिन इनके साथ बहुत घनिष्ठता है। तो बाद में ये जाजीग्राम में कम रहते थे, उनके साथ खेतरी में ज़्यादा रहते थे। खेतरी में रहते थे, शादी भी किए थे। एक बार एक लेटर भेजा, उनकी पत्नी एक लेटर भेज दिए कि नरोत्तम दास ठाकुर से कि कविराज जी को थोड़ा आप भेज दीजिए, मैं थोड़ा दर्शन करना चाहती हूँ।
तो एक बड़ा चैलेंज है। शादी किए उसी रात को भागे तो <clears throat> एक चैलेंज है। और पहले की औरत है, शादी की एक बार शादी हो गया दोबारा शादी नहीं कर सकती है, करती नहीं है। शास्त्रों में तो ये बताया है जो सगाई हो गया, रिश्ता पक्का हो गया, उस लड़की को शादी नहीं हो सकती। यदि पति मान लीजिए सगा, सगाई हो गया, मतलब पक्का हो गया रिश्ता, छः महीने में बाद में शादी होने वाली, इसमें बीच में पति उनका मर गए, होने वाले पति, तो उस लड़की की शादी शास्त्र के अनुसार नहीं हो सकती है। हो सकती है कैसे? यदि लड़का का कोई भाई है तब, दूसरा गोत्रों में नहीं। तो ये है। तो ये तो शादी किए थे इनके, ये रह गई ऐसी। और इनके खर्चा के लिए नरोत्तम Das ठाकुर पैसा वगैरह भेजते थे, एक नौकरानी वगैरह रख के, सेवा सेविका रख के उनके सेवा के लिए रखे थे। अचानक ऐसे पत्र मिले नरोत्तम Das ठाकुर को। नरोत्तम Das ठाकुर रामचंद्र कविराज जी को बोले, दो तीन बार तो अनसुना कर दिए। तो आखिरी में एक दिन प्रसाद के, दोपहर के प्रसाद के समय, दोपहर में प्रसाद लेते थे, एक लाख नाम जप करते थे, मंगलारती एक लाख नाम, बाद में एक लाख बैठ के अलग अलग दोनों बैठ के नाम करते तो कोई बात नहीं करते थे, कोई बात नहीं करते थे। नाम करते समय बीच में कोई नाम बात नहीं करते थे। फिर प्रसाद दोनों लेते थे और रामचंद्र कविराज पान खाते थे और जो नरोत्तम Das ठाकुर एक हरते की। तो इसे प्रसाद के समय उन्होंने बोले कि तुम आज नहीं जाओगे तो मेरा सौगंध है। नरोत्तम Das ठाकुर, आज आप बोधी, तेलिया बोधिया ग्राम, तो उसमें आप नहीं जाओगे, मेरा सौगंध है, ज़्यादा दूर नहीं है। तो अभी फंस गए ना, ये रामचंद्र कविराज, जाना पड़ेगा। तो गए, खेतड़ी छोड़ के जा रहे थे, बीच में कुछ दूर जाके खेतड़ी की ओर मुख करते हैं और अपने को कोसते हैं, क्यों मैं जा रहा हूँ, नहीं जाऊंगा, ठाकुर नाराज हो जाएगा, वैष्णव नाराज हो जाएगा। तो आए, आने के बाद कुछ बातचीत किए, बातचीत करने से रात को बारह बजे फिर निकल गए। तो जाकर मंगल आरती के समय जाके पहुंचे, नरोत्तम Das ठाकुर दर्शन कर रहे थे, रामचंद्र कविराज अपने को कोस रहे थे और झाड़ू लेके झाड़ू झाड़ू देने का बहाना करते थे और अपने पीठ में झाड़ू से पीट रहे थे, क्यों गया था, क्यों गया था। तो ग्लानि, अपने मन में ग्लानि, क्यों अपने बचाव हमेशा करते, कितना कुछ भी नहीं हुआ, उनके मन में कोई ये नहीं है।
पूरा पवित्रता बजाय रखे, लेकिन फिर भी ग्लानि अपने को मार रहे थे। नरोत्तम Das ठाकुर देख रहे हैं भी, नहीं देख कर भी थोड़ा सा देख रहे और मंगल आरती दर्शन कर रहे हैं। फिर बीच बीच में ऐसे पीटता है अपने को, झाड़ू देने का हमारा दो चार झाड़ू लगाता है, फिर अपने पीठ में झाड़ू लगा देता है। तो नरोत्तम दास ठाकुर बोलते हैं ऐसे क्यों कर रहे हो, मुझे सहन नहीं हो रहा है। तो तुरंत समझ गया, आके देखते हैं रामचंद्र कविराज अपने पीठ में झाड़ू से मारा, लेकिन सारा निशान नरोत्तम दास ठाकुर के पीठ में है, क्योंकि एक सदगुरु किसी को भेजा था, दायित्व तो रामचंद्र कविराज की नहीं है, दायित्व तो नरोत्तम दास ठाकुर की है। तो इसलिए इसका दोषी कौन है? मैं हूं। तो एक सदगुरु की यदि दीक्षा गुरु नहीं है, शिक्षा गुरु है, तो कितने ये है कि उनकी, उनके ऊपर दायित्व रहते हैं। विश्वनाथ चक्रवर्ती को भी भेजा था तो वो भी, वो भी बच के आया। ये लोचनदास ठाकुर को भी भेजा था, उसको भी बच के आया। तो सदगुरु की दायित्व होते हैं। तो आप, आप लोग Prabhupada जी के बारे में भी देखो, मायापुर के जमीन रजिस्ट्रेशन के समय Prabhupada जी बैठे थे कलकत्ता में, सभी पूरा रूम शांत था। ये तमाल कृष्ण महाराज स्वयं बोले, ये एक्सीडेंट होने से पहले रात की lecture है उनकी मायापुर की, कैसे इस लैंड को खरीदा है। सभी रूम शांत है, लेकिन Prabhupada के कमरे में बैठा हुआ है। तो एक सदगुरु चिंता कर रहा है कि मेरा एक बेटा गया, कैसे क्या करेंगे। तो जब तक रजिस्ट्री पेपर नहीं दिए Prabhupada सोए नहीं, बैठे थे उधर। बोला इधर बहुत डांट के बोले थे, इधर रजिस्टर्ड पेपर लिया बिना आना नहीं। लेकिन इसके साथ में Prabhupada भी गए चिंतन के साथ। तो इसी प्रकार राम वो ये दोषी तो नरोत्तम दास, कुछ यदि हो जाए तो नरोत्तम दास दोषी है, इसलिए जो पेट मारा ये पूरा दर्द नरोत्तम दास ठाकुर की हुआ। इसी प्रकार दोनों प्रचार करते थे, प्रचार करके बहुत सारे पखांड लोग हैं उनको जो है पशु बलि वगैरह से बहुत लोगों को बचाया, बहुत क्रिटिसिज्म हुआ। से ब्राह्मण को गंगा नारायण चक्रवर्ती इन लोगों को जब दीक्षा दे दिए तो बहुत क्रिटिसाइज होने लगा कि देखो ये कायस्थ परिवार होकर ब्राह्मण को दीक्षा दे रहे हैं। तो उसको दिग्विजय पंडित भी आए। तो इसी प्रकार उन्होंने सबको हराया। वो रामचंद्र कविराज और गंगा नारायण थे, एक पान दुकान वाला, एक मिट्टी के मटका बेचने वाला। ये पहले ही नरोत्तम दास ठाकुर के पास आने से पहले ही ये लोग जो गांव में आके वो लोग रुके, दुकानदार बन के बैठे थे।
एक रामचंद्र कविराज पान दुकान वाला और गंगा नारायण चक्रवर्ती मिट्टी का मटके में, जो कुकिंग मिट्टी के पात्र में कुकिंग होते थे पहले। बंगाल में बहुत सस्ता मिलता था, उड़ीसा में भी, अभी जगन्नाथपुरी में होते हैं। एक बार यूज एंड थ्रो, झूठा वूठा होने का कोई मतलब ही नहीं है। भोग लग गया फेंक दो। आप लोग शची माता के बारे में सुनेंगे कि महाप्रभु जाके बैठ गए थे और वो कुकिंग कर करके एक जगह रख देते थे बर्तन। तो ये खरीदने के लिए आए तो इसके Sanskrit से पूछे, पूछे से बाद में बसे हम तो नरोत्तम Das ठाकुर तुच्छ शिष्य है, तो वही से भाग गए थे लोग। और सपना आदेश हुआ था, देवी देवी के भक्त थे कि नरोत्तम से दीक्षा लो। तो इसी प्रकार बहुत प्रभावशाली नरोत्तम दास ठाकुर बने और बहुत चैलेंज उनको करना पड़ा। बंगाल में बहुत प्रचार किए और उड़ीसा की ओर समानंद प्रभु और आसाम वगैरह अभी भी श्रीनिवास आचार्य आदि और पश्चिम बंगाल की ओर श्रीनिवास आचार्य प्रचार किए। तो एक्चुअली एक ब्राह्मण देवी को बलि चढ़ाने के लिए बकरा लेके आ रहे तो उनका दो पुत्र रामचंद्र कविराज और नरोत्तम दास ठाकुर से प्रीचिंग किया, बकरा वहीं पे छोड़ दिया और बेटा भी नहीं गया, बकरा भी तो गया गया, बेटा भी गया। वो ब्राह्मण के बेटा वो बकरा लेके गए ही नहीं घर, ये दोनों के डिसाइपल बन गए। एक एक, एक रामचंद्र कविराज के डिसाइपल बने, एक नरोत्तम दास ठाकुर के डिसाइपल डिसाइपल बन गया। हरिराम शायद नाम है। तो इसी प्रकार उन्होंने प्रीचिंग किया, बहुत चैलेंज था उनके बारे में। फिर श्रीनिवास आचार्य चले गए, फिर रामचंद्र कविराज Vrindavan आए, वो भी यहाँ से अप्रकट हो गए। इस खबर जब मिला नरोत्तम दास ठाकुर को, बहुत दुखी हो गया, बहुत दुखी दुखी हो गया। तो एक बार ऐसे दुखी होकर उनके शरीर में बुखार आ गया। जब बुखार आ गया, जर आ गया, तो जर आए तो गंगानारायण चक्रवर्ती आदि बहुत सारे हरिराम आदि उनके साथ में थे। बोला चीता बनाओ, चीता सजाओ अभी। तो ऐसे होकर <clears throat> ऐसे नहीं बात कर रहे थे, एक्चुअली विरह हुआ उनकी। हाँ, पाषाणी कुटिब माथा अनाले पोषिब। वास्तव में ये रामचंद्र कविराज श्रीनिवासाचार्य महाप्रभु रूप सनातन के लिए इनकी शरीर, इनकी ऐसी कंपन, उनके मन में ऐसी अनुकंपा थी। तो उन्होंने बोला चीता बनाओ, चीता की लकड़ी वगैरह ला के चीता सजाओ। ऐसे उनकी शरीर छोड़ दी नरोत्तम दास ठाकुर। नरोत्तम दास ठाकुर शरीर छोड़ दी, उनके चीता में भी चढ़ा दिया, आग लगाने वाले थे। इसी समय ब्राह्मण लोग देखा, अच्छा ये कायस्थ तो होकर ब्राह्मण को दीक्षा दिया, शिष्य बनाया, देखो इसका परिणाम। तो गंगानारायण चक्रवर्ती बहुत प्रार्थना किया नरोत्तम Das ठाकुर से, बहुत प्रार्थना किया कि हे गुरुदेव आप दोबारा प्रकट हो जाइए, नहीं तो ये लोग ऐसे ही क्रिटिसाइज करके आपको ऐसे ही सोचेंगे। तभी फिर नरोत्तम Das ठाकुर जीवित हो गए अपनी, फिर मरने वाले तो दो तीन दिन हो गया था ऐसे उनके बड़ी थे, फिर उनमें पूरा प्राण संचार हो गया, फिर उठ के बैठे। तो जो ब्राह्मण लोग क्रिटिसाइज कर रहे थे, इस नरोत्तम दास ठाकुर के प्रभाव पता चला। नीचो नीचो जाति न है भजनेर अयोग्य, सत्कुलीन पंडित न है भजनेर যোগ্য, যেই ভজে সেই বড় অভক্তিহীন ছাড়, Krishna ভজনের নাহি जाति कुलादि विचार। महाप्रभु सनातन Goswami जब अपने प्राण त्यागने चाहते रथ के पहिया में, महाप्रभु उनको बताए अयोग्य नहीं है, भजनेर अयोग्य नहीं है नीचे जाति, और सत्कुलीन पंडित भजन की योग्य नहीं, जो भजे वो अभक्त हीन छार। Krishna भजन के कोई जाति कुल आदि विचार नहीं है। इसके बाद महाप्रभु रामानंद राय से बोले किबा विप्र किबानिशी शूद्र किरण न्याय, जेई Krishna तत्ववेत्ता সেই गुरु है। एक्चुअली बातों में महाप्रभु के बातों में कोई गैप नहीं है। बहुत अच्छी बात बताया, Krishna तत्ववेत्ता, ऐसे नहीं केवल जिन्हें हम ले लिया बस हम ब्राह्मण बन गए, नहीं, जय Krishna अन्य जाति है ठीक है, लेकिन महाप्रभु पूरा पक्का बात बताए कि जो Krishna तत्ववेत्ता सही गुरु है। जाति का, जाति का वैल्यू नहीं दिया, लेकिन Krishna तत्ववेत्ता होने के लिए वैल्यू दिया महाप्रभु जी। एक एक बात को महाप्रभु विचार करना बहुत धीर से, जय Krishna तत्ववेत्ता। इसलिए Prabhupada जी जनेऊ दिए हैं, ब्राह्मण सेवा अधिकार दिए हैं, लेकिन क्वालिटी भी बनाना होना चाहिए, क्वालिटी भी डेवलप करना चाहिए। तीसरी बार जय Krishna तत्ववेत्ता। उसके बाद प्रद्युम्न मिश्र को जब रामानंद राय से उपदेश दिए, उसी चैप्टर में बताया कि महाप्रभु जी सन्यासी को या ब्राह्मण को गर्भों को चूर्ण करने के लिए रामानंद के द्वारा एक ब्राह्मण प्रद्युम्न मिश्र के उपदेश करवाया, उनसे उपदेश। तो महाप्रभु ऐसे चाहते जो Krishna तत्ववेत्ता है यही गुरु है। तो यहाँ पे सिद्ध हो गया। एक्चुअली बताया कि एक जनौ दिव्य जनौ नरोत्तम दास ठाकुर के शरीर में अगर देखी, एकदम दिव्य तेज निकल रहा है। इसलिए बोलते हैं नौ गुण ब्राह्मण शतगुण में वैष्णव है।
तो इसी प्रकार सभी लोग देखकर चकित हो गए, नरोत्तम Das फिर जीवित हो गया, इतनी तो सिद्ध पुरुष है। तभी वो ब्राह्मण जो क्रिटिसाइज कर रहे थे वो लोग बोला कि मैं आपके शरण में आ जाता हूँ, आप हमें दीक्षा दे दीजिए। तभी वो ब्राह्मण लोग भी दीक्षित हो गए। और आप लोग जानते हैं गंगा नारायण चक्रवर्ती बहुत प्रसिद्ध जो हमारा परंपरा में भी है। तो गंगा नारायण चक्रवर्ती, विश्वनाथ चक्रवर्ती भी इस परंपरा से आते हैं। <clears throat> तो इसी प्रकार नरोत्तम Das ठाकुर की फिर दोबारा प्रचार आदि कार्यों के लिए खेतरी में जाके निरंतर संकीर्तन हुआ। निरंतर संकीर्तन होने से कुछ दिन बाद सभी उपदेश आदि दिए और गंगा नारायण आदि दो चार डिसाइपल को लेकर बोलते हैं कि मैं गंगा स्नान करना चाहता हूँ। तो ऐसे करके जो Govind कविराज एक्चुअली तेलियाबुदीर में ग्राम में श्रीनिवास रामचंद्र कविराज के, वो भी बहुत बड़ा वैष्णव हो गए, देवी के उपासक थे। Govind कविराज उधर ही रहते थे। तो उधर उधर उस तेलियाबुदीर ग्राम में भी गए और इधर जाते से उधर से घूम के आए। तो एक दिन गंभीला में जाकर Chaitanya महाप्रभु या नरोत्तम Das ठाकुर बोलते हैं मुझे गंगा स्नान करना है, गंगा स्नान करना है। गंगा में स्नान किया, फिर थोड़ी सी जल में बैठ गया, बोले मेरे शरीर में गंगा जल दो। गंगा जल दिए और जब भी गंगा नारायण चक्रवर्ती अलग उनके शरीर में उठा के गंगा जल दे रहे थे, दूध जैसे शरीर उनके शरीर से निकाल रहे थे। निकलते निकलते तुरंत मेल्ट होकर पूरा शरीर मेल्ट होकर दूध जैसे हो गया। इसलिए वहां से कुछ दूध उठाकर गंभीला में उनकी समाधि दुग्ध समाधि है। शरीर कुछ नहीं मिला, पूरा हड्डी हड्डी मांस जो भी है सब कुछ दिव्य थे, पूरा मेल्ट होकर दूध हो गया, दूध होकर गंगा में मिल गया। तो आपने दर्शन किया है गंभीला में? तो दुग्ध समाधि जो है उधर से थोड़ा उठा के उधर समाधि, दुग्ध समाधि गंभीला में है। मैं तो दर्शन नहीं, खेतरी दर्शन किया है जन्मस्थान, लेकिन गंभीला में नहीं गए। तो इसी प्रकार उनकी समाधि हैं। और बहुत सारे कथा थे, विग्रह प्रकाश आदि की कथा जो है, छह विग्रह के प्रकाश किए हैं। अभी भी खेतरी में कोई भी विग्रह नहीं है, अलग अलग स्थान में है। Vrindavan में भी एक विग्रह Radha ब्रजमोहन है। गौरांग भी, गौरांग विग्रह बना नहीं पा रहे थे, कितना भी बताया नरोत्तम Das को पसंद नहीं हो रहा था। तो सपने में आए कि विप्रदास के धान रखने के लिए आप लोग तो पता नहीं होगा, श्री Krishna प्रभु और संकर्षण निताई प्रभु को पता होगा कि धान रखने के लिए, धान रखने के लिए बाहर से एक ये होते हैं, बाम्बू से बनाते हैं घर जैसे, उसमें धान रखते हैं। तो <clears throat> छोटे से गोडाउन, मतलब एकदम छोटी सी अलग से होते हैं। तो उसके अंदर महाप्रभु के विग्रह थे विप्रदास के इसमें। लेकिन उसमें आप लोग कभी सुना है कि बहुत पुराने सरसों जहाँ पे रहते हैं, ग्रंथ रहते, उसमें अजगर हो, सर्प होते हैं। तो ऐसे ही एक अनंत शेर जी महाप्रभु की रक्षा कर रहे थे, कोई इसके नजदीक नहीं जा रहे थे। तो जो भी जाने से थे तो अनंत शेष फुटकार करते हैं, आवाज करते हैं, तो कोई नहीं जा पाता डर से, समझ गए अजगर हो गया इसमें। तो कभी धनी व्यक्ति बहुत आसक्त होता है ना धन में, तो वो ऐसे ही बन के रहता है, लेकिन ये ऐसे नहीं है, ये तो अनंत शेष जी है, अनंत शेष जी है। तो नरोत्तम को जब सपना हुआ, उनके खेतरी से कुछ दूर है, तो उधर गए, जाकर वह विप्रदास बोला नहीं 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 आप कैसे जा सकते हैं? बोला नहीं मैं जाता हूँ। तो नरोत्तम Das ठाकुर जब गए, जाके देखा कुछ नहीं, कोई नहीं है। अनंत शेष जी देखा अभी जिसको हैंड ओवर करना है, मालिक आ गया तो हैंड ओवर कर दो, ओके चले गए। जैसे जगन्नाथ के दारू है, वो सुरक्षा करते हैं, जब आ जाते हैं लोग चले जाते हैं लोग। तो उनको अनंत शेष जी चले गए, तो महापुरुष वहाँ से प्रकट, महापुरुष जी लाके प्रकट किया। से विग्रह आप लोग जानते हैं, महापुरुष स्वयं उस कीर्तन में प्रकट हुए थे। तो दिव्य स्थान है खेतरी धाम, खेतरी जो अभी भी सो स्थान है। हम लोग गए थे, एक तालाब है, बोलते इसी तालाब में सभी जाह्नवा माता, वीरभद्र प्रभु, रघुनंदन ठाकुर सभी लोग स्नान किया, सभी इस पवित्र स्थान अभी भी है खेतरी। तो आप लोग होगा तो कभी चांस होगा तो जाइए खेतरी धाम में। प्रेम तोली अभी भी है, तमाल वृक्ष।
नागपुर के साथ जाना।
मैं तो हर साल जाता हूँ लगभग एक महीना। तो इतना बोल के हम वाणी को विराम देते हैं।